नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। मामला है पाकिस्तान को लेकर कि एक बयान दिया गया है इमरान खान के द्वारा कि मोदी और बाइडन दोनों ने मिलकर पाकिस्तान के मुंह पर मारा है एक जोरदार तमाचा। किसके द्वारा कहा गया है? तो ये बयान कहा गया है इमरान खान के द्वारा, जो कि पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और आने वाले समय में भी प्रधानमंत्री बनने की ये चाहत रखते हैं। हालांकि इनका आरोप है कि अमेरिका के द्वारा इनके इनको इनके प्रधानमंत्री पद से हटाया गया था। क्या बोला है इन्होंने? कहा वो मुल्क के बाहर बैठकर फैसले नहीं करते। कौन नहीं करते? तो भारत के प्रधानमंत्री मोदी की इनके द्वारा तारीफ की गई है कि इमरान खान ने फिर मोदी की तारीफ की, कहा वो मुल्क के बाहर बैठकर फैसले नहीं करते, मोदी बाइडन ने पाकिस्तान को तमाचा मारा है। क्या है इसके पीछे की वजह, क्या है कहानी, आज के सेशन में हम जानने का प्रयास करेंगे। पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैन किए जा चुके पूर्व प्रधानमंत्री, असल में जो मेन स्ट्रीम मीडिया है पाकिस्तान की, उनके उसके ऊपर बैन कर दिया है कि कोई भी पत्रकार इनका इंटरव्यू नहीं लेगा और ना ही ये कहीं भी अपनी कोई सार्वजनिक सभा करेंगे। इस प्रकार के बैन इनके ऊपर लगा दिए गए हैं। अब आदत पड़ चुकी है बोलने की, और बहुत ख़राब ये आदत होती है बोलने वाली कि कुछ भी आप बोल सकते हैं। तो जो आदत है उस आदत के लिए अब बोलें कहाँ पर, इनके लिए एक मंच चाहिए था, तो मंच इन्होंने देख लिया यूट्यूब का। हमारी तरह ही ये भी बन चुके हैं एक यूट्यूबर, और जब बैन किए जाने के बाद इन्होंने जो है फिर अपने यूट्यूब चैनल पर भारत की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं उनकी तारीफ़ की। मंगलवार रात अपने यूट्यूब चैनल पर इमरान खान ने कहा, भारत का प्रधानमंत्री मुल्क के बाहर बैठकर फैसले नहीं करता, पाकिस्तान की सरकार दुबई में बैठकर फैसले करती है। इनके द्वारा कहा गया है कि जो वर्तमान में शहबाज शरीफ की सरकार है वो दुबई में बैठकर अपने फैसले लेती है। ये कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है इमरान खान का यूट्यूब चैनल, और आपसे हमारी गुजारिश है कि इसको सब्सक्राइब बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि जैसे ही आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बिल्कुल उल्टे सीधे जो कंटेंट है वो आपको शो करना शुरू कर देगा, और हो सकता है आने वाले समय में उस उल्टे सीधे कंटेंट की वजह से आपके ऊपर हमारी जो एजेंसीज हैं उनकी नज़र पड़ सकती है। तो लेकिन रेफरेंस इस चैनल का सिर्फ इसीलिए लिया गया है जिसमें कि आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इनके द्वारा अपने चैनल पर अपने ही बनाए हुए इंटरव्यू अब साझा किए जाते हैं। अब प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस की जो पीएमओ पाकिस्तान है उसकी एक सेशन आपके साथ हमने साझा किया था कि किस प्रकार से आईएमएफ के पास पाकिस्तान जाता है। पेरिस के अंदर एक संगठन होता है, पेरिस के अंदर एक सम्मेलन होता है, उस पेरिस के अंदर सम्मेलन में आईएमएफ की जो चीफ हैं वो भी आई हुई होती हैं, और पाकिस्तान जाता है वहां पर किस प्रकार से भीख मांगकर गिड़गिड़ाने की कोशिश इनके द्वारा की जाती है। तो अब इस इसी बीच पाकिस्तान की हालत ख़राब है, उस पर नवाज शरीफ सरकार के ऊपर एक तंज कस दिया गया है इमरान खान के द्वारा। इमरान ने कहा, पाकिस्तान के फैसले आज दुबई में हो रहे हैं। क्या कभी आपने सुना है कि नरेंद्र मोदी मुल्क के बाहर जाकर अपने यहाँ और अपने मिनिस्टर्स को बैठाकर फैसले करते हैं? क्या ब्रिटेन या यूरोप के लीडर्स देश के बाहर बैठकर फैसले करते हैं? हमारे यहाँ तो मजाक चल रहा है। खान ने आगे कहा, असल में इन्होंने जो आगे कहा इसके ऊपर ये पाकिस्तान के अंदर ज़बरदस्त ट्रोल हुए हैं। क्यों ट्रोल हुए हैं इसको भी जानेंगे। आईएसआई ने मुझे बताया, आईएसआई क्या है? तो पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी है वो है आईएसआई। अब इनको क्यों बताया है आईएसआई ने? क्योंकि ये रह चुके हैं पूर्व प्रधानमंत्री और जो भी देश का राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है देश की हर किसी एजेंसी, क्योंकि सबको रिपोर्ट करना होता है प्रधानमंत्री को ही, तो आईएसआई ने अपने समय पर इनको कुछ ना कुछ जरूर बताया होगा। अब जो किसी भी देश की सीक्रेट बातें होनी चाहिए, क्योंकि पद था इनका, पद की गरिमा थी और पद पर रहते रहने की वजह से इन्हें सीक्रेट इंफॉर्मेशन मिला करती थी उस समय। अब ये उस सीक्रेट इंफॉर्मेशन को जो कि हमेशा सीक्रेट ही रहनी चाहिए थी, अब ये पूरी पब्लिक के सामने डिस्क्लोज कर रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर जो इनकी लोकप्रियता है उसमें कहीं ना कहीं दरार आनी शुरू हुई है, क्योंकि लोग इनके ऊपर भरोसा करना अब कम कर रहे हैं कि जो व्यक्ति देश की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को पब्लिक प्लेटफॉर्म पर लोगों के सामने खोल देता है वो अपनी सत्ता हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकता है। इस प्रकार की बातें इनके यहाँ हो रही हैं। हालांकि इनके द्वारा कहा गया, आईएसआई ने मुझे बताया है कि इन लोगों ने नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी परिवार की अरबों डॉलर की प्रॉपर्टीज पाकिस्तान के बाहर है। मुझे 20 साल पहले जनरल अमजद खान ने यह तमाम जानकारी दी थी। नवाज शरीफ भारत से कहता था कि पाकिस्तानी फौज दहशतगर्दी में शामिल है। आसिफ अली जरदारी अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाता था और आज मुझे गद्दार कहा जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के चेयरमैन ने कहा, पीटीआई के चेयरमैन कौन है? तो यही है इमरान खान। मैंने किसी मुल्क की प्राइवेट विजिट नहीं की। दो बार ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर ने मुझे लंदन बुलाया। मेरे बच्चे भी वहां रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान का फ़ायदा नहीं था, लिहाजा मैं वहां नहीं गया। इनके द्वारा अपनी तारीफें की गई। भारत अमेरिका ने हमारे मुंह पर तमाचा मारा है। इमरान ने वीडियो में कई बार भारत और प्रधानमंत्री मोदी का जिक्र किया है। कहा, पाकिस्तान आज हर लिहाज से घुटनों पर आ चुका है। हमारी इकोनॉमी पूरी तरह बर्बाद हो चुकी है। मोदी कहते हैं पाकिस्तान को छोड़ दो, ये तो अपने बोझ तले ही दबकर खत्म हो जाएगा। क्या चौदह महीने पहले जब मैं वजीर आजम था तब कोई ऐसा बयान आता था? खान ने आगे कहा, बिलावल भुट्टो ने अमेरिका के कितने दौरे किए? बिलावल भुट्टो कौन है? इनका वही एक बड़े बाप की औलाद जो कि फिलहाल इनका विदेश विदेश मंत्री बना हुआ है और लगातार विदेशों के दौरे करता रहता है। तो बिलावल भुट्टो ने अमेरिका के कितने दौरे किए? वो बहुत कुछ, बहुत अच्छी अंग्रेजी बोलता है और दोनों पर उसने अरबों रुपए खर्च कर दिए। मोदी के हालिया अमेरिकी दौरे पर बाइडन के साथ उनकी जो जॉइंट स्टेटमेंट आई है वो पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी है।
कभी बाइलेटरल मीटिंग में वो अमेरिका भारत तीसरे मुल्क को भला बुरा नहीं कहते, लेकिन इस बार दोनों नेताओं ने नाम लेकर कहा है कि पाकिस्तान टेररिज्म फैला रहा है और मैं क्या कहूँ, भारत और अमेरिका ने हमारे मुंह पर तमाचा मारा है। अब ये इतना बड़ा स्टेटमेंट इनके द्वारा बोला गया है कि इसको जानना जरूर बनता है। असल में इंडिया और अमेरिका के बीच में जो पीएम मोदी अभी अमेरिका के दौरे पर गए थे, स्टेट विजिट पर गए थे, उसके अंदर बाइलेटरल टॉक्स चल रही थी। बाइलेटरल यानी कि द्विपक्षीय वार्ता चल रही थी, या जिसके अंदर अमेरिका और भारत दोनों देशों को एक दूसरे के बारे में बातें करनी थी और दोनों एक दूसरे के बारे में बातें कर रहे थे। लेकिन जब अमेरिका और भारत जो है एक दूसरे के बारे में बातें कर रहे थे, उसी में दोनों मिलकर पाकिस्तान के ऊपर हो जाते हैं हमलावर। और हमलावर किस बारे में होते हैं? सीधे सीधे कहा जाता है कि पाकिस्तान को आतंकवाद बंद कर देना चाहिए। इमरान खान ने आगे कहा कि मोदी बाइडन के बयान पर हमारे यहाँ से जवाब नहीं आएगा, क्योंकि दोनों देश जानते हैं हमारे नेताओं का अरबों डॉलर बाहर पड़ा है। मैं फौज से कहता हूं कि अमेरिका और भारत का जॉइंट डिक्लेरेशन आया है, उसमें साफ है कि डिफेंस, न्यूक्लियर प्रोग्राम और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में वो साथ हैं, क्योंकि दोनों देशों के बीच में तमाम मुद्दों पर बात हुई है। Science and technology, artificial intelligence, defence हो, सिक्योरिटी हो, पब्लिक सिक्योरिटी हो, कुछ भी हो, सभी मुद्दों पर बात हुई है। हमारी इकोनॉमी तो पहले ही ज़मीन पर गिरी पड़ी है। भारत और मोदी आज खुद को बहुत ताकतवर समझते हैं। पाकिस्तान अपने बोझ से गिरे या ना गिरे, वो हमारे मुल्कों को गिराकर जरूर मानेंगे, ऐसी बात उनके द्वारा बोली गई है। अब जो बात निकल कर आई है कि पाकिस्तान के जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं इमरान खान, उनके द्वारा ये सब बयानबाजी आखिर क्यों की गई है, तो एक जॉइंट स्टेटमेंट आया है, जॉइंट प्रेस रिलीज की गई थी, जॉइंट प्रेस रिलीज किया गया था प्रधानमंत्री मोदी और जो बाइडन के द्वारा। उसके अंदर जो बातें निकल कर आई हैं उससे ये सारी बातें निकल कर आती हैं। Biden joins Modi to ask Pakistan to stop terrorism. कि बाइडन और मोदी, मोदी जी तो पहले से ही, यानी कि इंडिया जो है वो पहले से ही कहता हुआ आया है कि पाकिस्तान जो है प्रायोजित आतंकवाद भारत के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर फैलाता है, पाकिस्तान आतंकवाद की जन्मभूमि है। अब मोदी जी को यानी कि इंडिया को ज्वाइन कर लिया है बाइडन यानी कि अमेरिका ने। दोनों देश अब साथ मिलकर कह रहे हैं कि पाकिस्तान को टेररिज्म बंद कर देना चाहिए। अब जब टेररिज्म बंद करने की बात की जाती है बाइडन के द्वारा, इसका सीधा सीधा अर्थ निकाला जा सकता है कि बाइडन को साफ पता है कि पाकिस्तान आतंकवाद फैलाता है, क्योंकि यदि पाकिस्तान से मना किया जा रहा है कि ऐसा आप मत कीजिए, इसका मतलब आप अब तक ऐसा करते आए हैं, इसीलिए आपसे कहा जा रहा है कि आप ऐसा मत कीजिए। ऐसा सीधा सीधा स्टेटमेंट का मतलब निकाला जा सकता है। पीएम मोदी 21 से 23 जून के बीच अमेरिका की स्टेट विजिट पर थे, वहां उनका भव्य स्वागत किया गया। 22 जून को नरेंद्र मोदी और जो बाइडन ने द्विपक्षीय वार्ता के बाद दोनों देशों की तरफ से संयुक्त बयान जारी किया। संयुक्त बयान जो है वो जारी किया गया है। बयान के एक पैरा में पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद का जिक्र करते हुए कहा गया है। मतलब पूरा का पूरा एक पैराग्राफ जो है उसके अंदर ही पूरी बात की गई है। दोनों नेताओं ने सीमा पार आतंकवाद की कड़ी निंदा की और पाकिस्तान से यह सुनिश्चित करने के लिए तत्काल कार्यवाही करने का आह्वान किया कि उसकी जमीन का इस्तेमाल आतंकवादी हमले में ना किया जाए। संयुक्त बयान में पाकिस्तान को लेकर और क्या कहा गया? पाकिस्तान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति जो बाइडन ने अपने संयुक्त बयान में आतंकवाद और हिंसक उग्रवाद के सभी रूपों की कड़ी निंदा की। पीएम मोदी और बाइडन ने लश्कर ए तैयबा, इनका साफ-साफ नाम लिखा हुआ है स्टेटमेंट के अंदर, लश्कर ए तैयबा, जैश ए मोहम्मद, हिज्ब उल मुजाहिदीन जैसे पाक स्थित संगठनों सहित संयुक्त राष्ट्र में सभी लिस्टेड आतंकवादी समूहों के खिलाफ ठोस कार्यवाही का आह्वान किया गया है। दोनों नेताओं ने पाकिस्तान के पाकिस्तान से संबंध रखने वाले 26/11 के मुंबई और पठानकोट हमलों में हमलों के आतंकवादियों को न्याय के कटघरे में खड़ा करने का आह्वान किया है। 2008 के मुंबई हमलों के पीछे लश्कर ए तैयबा का हाथ था, जिसमें 160 से अधिक लोग मारे गए थे। वहीं 2019 में पुलवामा हमले में 40 अर्धसैनिक जवान मारे गए थे। इस हमले की जिम्मेदारी जैश ए मोहम्मद ने ली थी। अब जैसे ये लश्कर और जैश जैसे आतंकवादी संगठन हैं, इनको यूनाइटेड नेशंस के अंदर आतंकवादी संगठन घोषित करवाने के लिए भारत ने काफ़ी कड़ी मशक्कत की थी और इनको घोषित करवा, करवाया था। अब इनको जब घोषित करवा दिया गया है, अमेरिका एक समय पर पाकिस्तान का समर्थक हुआ करता था। एक समय वो हुआ करता था 1999 वाला, जब भारत के विरुद्ध अमेरिका अपने जहाज भेज देता है पाकिस्तान के समर्थन में। और आज का दिन आप देखते हैं कि अमेरिका सीधा-सीधा पाकिस्तान से कह रहा है कि पाकिस्तान को आतंकवाद बंद कर देना चाहिए। The white house यानी कि अमेरिका का जो व्हाइट हाउस है उसका ऑफिशियल स्टेटमेंट आपके सामने है और इसके अंदर काफ़ी सारे पॉइंट दिए गए हैं। इसी के अंदर लगभग 36 या 32वां पॉइंट आपको ऐसा मिल जाएगा जिसके अंदर पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद की बात की गई है। Pakistan protest US India joint statement on cross border terrorism, जो जॉइंट स्टेटमेंट आया है क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को लेकर, पाकिस्तान उसके ऊपर अपना विरोध दर्ज करता है, प्रोटेस्ट करता है। हमने देखा कि ये जो स्टेटमेंट आया है वो आया है 22 जून 2023 को और पाकिस्तान की बेहतरीन पढ़ी लिखी सरकार जो है 27 जून 2023 तक का समय इस स्टेटमेंट को पढ़कर समझने में लग जाता है। इतने दिनों के बाद इनकी तरफ से प्रतिक्रिया आती है कि हम इसका खंडन करते हैं। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने इस बयान को एक तरफा और भ्रामक करार दिया है। मंगलवार को मंत्रालय ने एक जान, बयान जारी किया। दोनों देशों के संयुक्त बयान पर अमेरिकी राजनयिक एंड्रू सोफर को तलब कर उनसे पाकिस्तान की चिंता और निराशा जता दी गई। बयान में आगे कहा गया, हमने इस बात पर जोर दिया कि अमेरिका को ऐसे बयान जारी करने से बचना चाहिए। ऐसे बयान को पाकिस्तान के खिलाफ भारत की आधारहीन और राजनीति से प्रेरित नैरेटिव को प्रोत्साहन के रूप में देखा जाएगा। असल में ये जिस नैरेटिव की बात कर रहे हैं या फिर जिस चीज़ को ये आधारहीन बता रहे हैं, पूरी दुनिया के सामने भारत ने सबूत के साथ में आपके देश को पाकिस्तान की जगह आतंकिस्तान घोषित कर दिया गया है। सब जानते हैं कि ये नरेटिव प्रोपेगेंडा आप लोगों के द्वारा फैलाया जाता है, भारत के द्वारा बिल्कुल भी नहीं फैलाया जाता है। कुछ इस प्रकार की प्रेस रिलीज जो है इनके द्वारा जारी की जाती है अपने देश में, हालाँकि इसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने प्रधानमंत्री मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के पिछले हफ्ता के संयुक्त बयान पर चिंता और निराशा व्यक्त की है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने अमेरिकी दूतावास के उप प्रमुख को तलब किया। पाकिस्तान ने आरोप लगाया कि दोनों नेताओं के संयुक्त बयान में एक तरफा और भ्रामक संदर्भ दिए गए हैं। पाकिस्तान के विदेश कार्यालय ने कहा, संयुक्त राज्य अमेरिका को ऐसे बयान जारी करने से बचना चाहिए जिससे कि आधारहीन और राजनीति से प्रेरित बातों का प्रोत्साहन मिले। पाकिस्तान और अमेरिका के बीच आतंकवाद विरोधी सहयोग अच्छी तरह से प्रगति कर रहा है। असल में ये आतंकवाद विरोधी सहयोग जो ये बात कर रहे हैं, प्रगति कर रहा है, असल में इनके पास अब पैसा जो है वो खत्म हो चुका है जिससे कि ये आतंकवाद को प्रायोजित कर सकें। पहले इन्हें दुनिया भर से उल्टा सीधा पैसा मिल जाता था, चाहे चाइना हो, चाइना इनको पैसा दे देता था, भारत विरोधी जितने भी तत्व हुआ करते थे सब इनको पैसा देते थे जिससे कि ये अपने देश के अंदर आतंकवादियों को पालें पोसें और भारत के अंदर उनको भेज दें। अब इनके पास पैसा खत्म हो चुका है, पूरी दुनिया के सामने भारत इनको ला चुका है और पैसा यानी कि फंडिंग इनको मिलनी फिलहाल बंद हो चुकी है। और भारत ने कस-, अपने कश्मीर के अंदर बहुत बेहतरीन स्थिति कर रही है। ऑपरेशन जीरो टॉलरेंस चलाया जा रहा है कि आतंकवादियों को देखते ही गोली मार दी जाए, इस प्रकार के बेहतरीन ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं। तो इनका जो आतंकवाद है वो फिलहाल देश के अंदर चल नहीं पा रहा है और आईएमएफ ने इन्हें एक लंबे समय से ग्रे लिस्ट के अंदर डाल रखा था। ग्रे लिस्ट के अंदर जब डाल रखा था तो दुनिया भर से इन्हें कर्जा मिलने में दिक्कत हो रही थी, इकोनॉमी इनकी पूरी तरह से बर्बाद हो गई। अब ये चाहते हैं किसी प्रकार से आईएमएफ से इनको लोन मिल जाए, आईएमएफ से बेल आउट पैकेज मिल जाए। इसी के चलते अब ये आतंकवाद खत्म करने का ढोंग फिलहाल रचने का प्रयास कर रहे हैं। आतंकवाद विरोधी सहयोग अच्छी तरह से प्रगति कर रहा है और विश्वास और समझ पर केंद्रित एक समक्ष वातावरण पाकिस्तान अमेरिका को मजबूत करने के लिए जरूरी है। असल में इनके रिश्ते जो मजबूत हो रहे हैं, ये ग्रे लिस्ट की बात है। ये चाहते हैं कि ये ग्रे लिस्ट से बाहर हो चुके हैं और पूरी दुनिया को ये बता रहे हैं कि अब हम ग्रे लिस्ट से बाहर हो गए हैं, अब हमें पैसा दे दो, अब हमें कर्जा दे दो, अब हमारी मदद कर दो। जब इनका सब कुछ ठीक हो जाएगा फिर दोबारा से ये लोगों के हाथ में बंदूक लेकर भेज देंगे। इनका हमेशा से यही एक सिस्टम रहा है। After Pakistan expresses concern over Indo US joint statement, US says committed to addressing terrorism threat. असल में जब पाकिस्तान के द्वारा इसकी निंदा कर दी गई कि भारत के साथ अमेरिका ने मिलकर जो बयान दिया है ये नहीं करना चाहिए, इसके बाद अमेरिका से सवाल पूछा गया पाकिस्तानी पत्रकार के द्वारा। जब पाकिस्तानी पत्रकार ने अमेरिका के जो प्रवक्ता हैं व्हाइट हाउस के, विदेश मंत्रालय के इनके जो प्रवक्ता हैं, उनसे सवाल किया तो उसका जवाब इन्होंने क्या दिया, ये भी काफ़ी रोमांचक है। इन्होंने बताया कि पाकिस्तान ने आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए कई कदम उठाए हैं, हालाँकि अमेरिका चाहता है कि वो इसके लिए और ज़रूरी कार्यवाही करे। इन्हें उम्मीद थी कि अमेरिका की तरफ से बयान आएगा कि ये किसी भी तरह से प्रेरित बयान था, लेकिन अमेरिका ने फिर से स्पष्ट कर दिया है कि जो प्रयास तुम अब तक कर रहे हो वो जो है काफ़ी नहीं है, आपको अभी और ज़्यादा प्रयास करने हैं अपने देश में जिससे कि आतंकवाद पूरी तरह से खत्म हो जाए। उन्होंने आगे कहा, हम इस बात पर लगातार कायम रहे हैं कि पाकिस्तान लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद और उनके प्रमुख संगठनों सहित सभी आतंकवादी समूहों को स्थायी रूप से खत्म करने के लिए अपनी कार्यवाही जारी रखे। स्थायी रूप से खत्म करने की बात अब यहाँ पर आ चुकी है कि कभी भी ये फन अपने ना उठा पाए आतंकी संगठन, इस प्रकार से इनको खत्म करना है। हम इस मुद्दे को पाकिस्तानी अधिकारियों के समक्ष नियमित रूप से उठाना जारी रखेंगे। कुल मिलाकर अमेरिका जो है अब ये मानना शुरू कर दिया है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कि पाकिस्तान के अंदर आतंकवाद फैलाया जाता है। ये वो व्यक्ति है पाकिस्तान का पत्रकार जिसने ये सवाल पूछा था और हमारे भारत के जो विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता हैं सिद्धांत सिब्बल, उन्होंने भी पाकिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ जो बातें फिर से रिपीट की गई हैं अमेरिका के द्वारा, उनको बताया गया। Terror by night, trade by day. अब आप सुनते हैं हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर साहब को। डॉक्टर साहब कहते हैं कि ये हमारा पड़ोसी ऐसा है कि ये दिन में तो रात में तो करता है आतंकवाद और दिन में बात करता है ये ट्रेड की, यानी कि बिजनेस की बात करता है दिन की, और ऐसा पड़ोसी जो है वो हमको नहीं चाहिए। अब कहाँ इनके द्वारा ये बात बोली गई, तो ये जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे जिसमें एक सवाल पूछा गया कि India can not have SAARC, मतलब इनके द्वारा बोला क्या गया पहले ये जान लेते हैं। In a valid attack on Pakistan, एक और इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर जवाबी हमला किया या फिर मौखिक हमला किया जिसमें कहा गया है external affairs minister S Jaishankar on Wednesday said that India can not have SAARC, कि भारत जो है ऐसा सार्क नहीं कर, हो सकता है, सार्क ऐसा इंडिया को नहीं चाहिए। अब ये सार्क क्या है? South Asian Association for Regional Cooperation, जिसके अंदर इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और श्रीलंका जैसे देश इसके अंदर शामिल हैं। तो सार्क जो है उसके अंदर इंडिया पाकिस्तान दोनों मेंबर हैं। तो इन्होंने कहा कि भारत को ऐसा सार्क बिल्कुल नहीं चाहिए, ऐसे सार्क की मीटिंग भारत बिल्कुल नहीं कर सकता जिसके अंदर एक देश हमारा ऐसा हो। Adding that India will not tolerate a situation, कि भारत बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा ऐसी situation where terrorism happens by night, कि जहां आतंकवाद होता है रात में, and trade happens by day. हमारा एक पड़ोसी ऐसा है जो कि ऐसा काम करता है। While responding to a question about not hearing anything on SAARC, एक क्वेश्चन इनसे पूछा गया था जिसमें पूछा गया था कि सार्क के बारे में कोई खबर काफी समय से नहीं सुनी है, उसका जवाब ये दे रहे थे। क्या जवाब दिया? You have not heard very much about SAARC, क्या आपने सार्क के बारे में ज़्यादा नहीं सुना है, क्योंकि in the last few years there isn't very much to hear about, कि सार्क के अंदर ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है जो कि सुनने लायक हो, इसीलिए आपने नहीं सुना है।
We have not had meetings, कि हम जो है मीटिंग फिलहाल नहीं कर रहे हैं, because you have a member of SAARC, क्योंकि आपके पास सार्क का एक ऐसा मेंबर है who doesn't conform to all the basic requirements, कि जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स फुलफिल नहीं करता है किसी भी मेंबरशिप की या फिर किसी भी गुड मेंबरशिप की। And that is today an obstacle reality of for the SAARC, की वो जो है सार्क के लिए एक ऑब्स्टेकल बना हुआ है। ऑब्स्टेकल यानी कि एक रुकावट, वो अकेला देश बना हुआ है सार्क की मीटिंग के लिए। You know I said we can not continue with acts of terrorism, कि हम जो हैं ऐसी एक्टिविटीज़ के साथ बिल्कुल भी कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं, आतंकवादी गतिविधियों के साथ कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं। And say the cooperation will continue to happen nevertheless, कि जो कॉपरेशन जो है किसी इस प्रकार से नहीं चल सकता है। So I think there are issues there and it's time to recognise and recognise the seriousness of those issues and not allow terrorism to happen by night, कि हमें बिल्कुल अलाउ नहीं करना चाहिए ऐसा कि जिसमें आतंकवाद जो है वो रात में पनाह ले एंड ट्रेड बाई डे, कि दिन में जो है आप बात करते हैं ट्रेड की और रात में आतंकवाद की, आतंकवाद की बात आप करते हैं, ऐसा जो है बिल्कुल नहीं चलेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा डॉक्टर एस जयशंकर साहब ने फिर से पाकिस्तान को कहकर लपेट दिया। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।